तो दोस्तों मध्य प्रदेश की डेस्टिक स्रीज में आगे वढ़ते हुए हम पहुँच चुके हैं सिहोर जिले में जिसका पूरो नाम सिध्वपुर जो सीवन नदी के नाम पर पड़ा सिहोर के आस्टा से परवती नदी निकलती हैं इसके साथ ही मध्य प्रदेश के गटन सिहोर प्रदेश की ड्राजधानी का छेत्र था और इतना ही नहीं उन्ने सुबाधतर में सिहोर से अलग करके एक नए जिला भोपाल बनाया गया और नय बने जिले को मत्रदेश की ड्राजधानी घुसित कर दिया गया पूरो में सिहोर आवंति का अभिन आंग था दोस्तों अगर वीडियो को एक सिगिन के लिए भी स्किप कर दिया तो गहुत कुछ मिस कर दिये इसलिए कुर्सी की पेटी बांग लीजिए और मैं ले चलते हूँ आपको सिहोर की तहसीलों में तो तहसीले हैं सिहोर, इच्छावर, आश्ठा, बुद्नी, नसुलागन, रहटी, स्यामपूर और चावर पडोसी जिलों की बात की जाए तो राजगर, रायसीन, हर्दा और दिवास सामिल है इसके अलामा जनसंख्या की बात की जाए तो तेरा लाग 11,335 है और 2011 के साब से साकशर्ता की बात की जाए तो 70.06% है छेतरफल की बात की जाए तो 6,578 वार किलो मीटर है और छेतरफल की तिष्टी से ये मद्ध प्रदेश का बीसवां बड़ा जिला है एंड क्रिसी की बात की जाये तो सिहोर जिले में सोया बीन की फसल मुख्य रूप से उगाई जाती है सोया बीन की खेती दो लाख पचत्तर हजार 161 हेक्टेयर पर की जाती है सिहोर जिले के बुधनी छेतर बासमती चावल की खेती की जाती है और ये जिला सर्वती के लिए भी प्रसिद है पर मुखनदियों की बात की जाये तो कोलार, पारवती और नर्वदा है और यहीं कोलार सिचाई पर यूजना भी इस थे थे वारन जीओं के बात की जाये तिस होर में उस रंकटी बंधी पंड़ पाती बंपाय जाते है इसके लावा अगर राश्टिय और भीयारन की बात की जाये तो राता पानी वनी जीओ भीयारन यहाँ पे है और जो टाइगर प्रोजेक्ट के लिए भी जाना जाता है इसका कुछ हिस्सा राई सीन में भी आता है और कुछ सी होड meu एन अगर खनी जुद पातन की बात की जाए, तो यहां बैराइड सबसे ज़्यदा होता है ज़नकारी के लिए बताते हैं कि होकरु जन जाती, सरवाधिक पाई जाती है बोली की बात की जाय कोये, तो माल भी भासा है लोक नाट की बात की जाए तो भवई लोक नाट है फैर के बात तो ये भी है कि यहां सक्रेनपूर का मेला लगता है इसके अलावा यहां भोपाल सुगर मिल भी है इसके अलावा यहां कुलार पर योजना भी है सिहोर में जामा मस्जिद का जुड़ोतार सिकंद राजन दौरा कराया गया था इसके साथ ही तैसहरावाला मैदान सिहोर में जहां नरसिंगर के एक राज़कुमार चैन सिंग दौरा अंग्लेजों से युद्ध किया गया और यहीं पर उनकी समाधी बना दी गई उनको माध्य प्रदेश का प्रथम सहीद भी माना जाता है इसके अलावा सकलनपुर में माता पारवती का मंदिर भी है जो एक सकते पीठ है साथ ही यहां पर कुमर चैन सिंग की छतरी भी है जानकर अहरानी होगी कि रेल्वे स्लीपर बनाने का कार खाना सिहोर जिले के बुधनी में एस थे था इसके अलावा यहां की सबसे बड़ी बात मुहम्मद हिताय उद्ला जो सुप्रीम कोर्ड के जज्जमने थे यहीं के निवासी है तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने सिहोर जिले से जुड़े महत्मों फैक्स और इंट्फॉर्मेशन को कबर करने की गोसिस की है वीडियो का कौन सा पार्ट जादा इंट्रेस्टिंग था कमेंटे से में जरू गताएगा थैंक्स पूर बोचिंग